हाई गाईज यू और अनिस्माईल आईएस यूटूब चैनल आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि आम आदमी नेशनल पार्टी बन गई है अभी वो नेशनल पार्टी बनी नहीं है जस्ट क्राइटीरिया जो बनाया गया है उसको क्लियर किया है यह न्यूज गुजरात इलक्सन के बाद से हो रहा है जो एक क्राइटेरिया बनाया गया है नेशनल पार्टी को रिकोगनाईज करने के लिए उस क्राइटेरिया को आम आपनी पार्टी घ्लियर कले रहे है जिसके हैं अरविंद केजरिवाल जो इससमयद दिनली के चीप नेश्टर दे ठीये तो पहले discuss कर लेते हैं है अभी कौन-कौन सी बार्टी है जो नेशनल बार्टी है अभी तक आठ बार्टी है जो अभी तक नेशनल बार्टी है और नौवी पार्टी controllingी कर लेगा सीफाई कर दिगा तो नौवी पार्टी आमात्मि method हो जाए इस समय बहुजन समाझ पार्टी जिसकी हेड मायवती जी है बीजेपी वह भी नेशनल पार्टी स्की हेड है जो प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी एंड CPI Communist Party of India यह भी नेशनल पार्टी नेशनल पार्टी नेशनल कॉंग्रेस जिसके रहुल गांदी जी एड है नेशनल कॉंग्रेस पार्टी जिसके हैट सरत पावर भी है नेशनल पीपल्स पार्टी जिसके हैट सी संगमा है जो अभी मेगालिया के चीफ मिनेश्टर है ट्रेनमूल कॉंग्रेस जिसकी है ममता बेनर जी जी अभी तक आठ पार्टी आगर और उसके बाद नौवे पार्टी आम आदमी पार्टी जब एलेक्शन कमिशन सर्टिफाइग कर चलिए हम ओभी डिसके कोई पार्टी अगर चार से ज्यादा राज्यों में अगर स्ट्रीट लेवल पार्टी है तो इसको नेशनल पार्टी रिकोगनाईज कर लिया जाएगा यही सेम चीज हुआ है नेशनल पीपल्स पार्टी के सी संगमा के साथ कि इनकी पार्टी नौर नेशनल पार्टी 6% वोट किसी जनरल एलक्षन में जैसे या और एटलीस फूर लोग सभा सीड भी जीत लेती है तो वो नेशनल पार्टी जैसे अपने देश का पॉपलेशन है 120 करोड तो इप संबड़ी विन 6% वोट्स ओके 6% वोट मिंस एप्रॉक्षमेटली मौर दिन 9.5 करोड के प्लस फोर लोग सभा सीड तो उसको भी नेशनल पार्टी डिक्लियर कर दिया जाएगा और जो तीसरा कंडिशन है कोई पार्टी अगर 2% सीड कि अट लिस्ट फ्रॉम थ्री डिफ्रेंट से जीत लेती है 2% सीड मिंस अभी टोटल जो सीड है 543 है तो इसके इसाब से करीब करीब 11 और मौर सीड जो जीत लेगा वह भी तीन डिफ्रेंट से वह भी नेशनल पार्टी डिक्लियर कर दिया जाएगा और अरविंद केजिवाल की पार्टी भी ये क्रैटेरिया क्रैटेरिया क्लियर कर लिया है इसनी वाद़ वहनं की और गुज़राट की बात करते हैं और हिमाचल प्रतेश की six पर शंट जध्यां peydhahyap हुए गुजरात में भी पाइक पंजाब पारटी इस निशलWow को फायदा क्या आगर कोई पार्टी निश्! बंने के जैसे में तो कि आम आदमी का जाहा ही तो सिंबल जाएगा कि अगर अगर इस्टेट पार्टी होता कोई दूसरे इस्टेट में कोई बंदा काता कि मैं जाड़ू के अपना चुनाव चिननर रखे चुनाव लड़ना चाहता हूं तो उसको मिल सकता था उस पर्टिकुलर इस्टेट में अब यह नेशनल पार्टी बन गई है तब आल इंदिया मे कोई भी इस सिंबल पर चुनाव नहीं लड़ सकता तो यह एक फायदा है उसके अलावा जो इसके प्रेसिडेंट होंगे और जो इसके ऑफिशल होंगे उनको बंगलो मिलेगा दिल्ली में दिल्ली में आप सोची लोगी बंगला मिलना एक असान नहीं एक नॉर्मल पार्ट तो आपको अपना आपको टाइम स्लोट मिलेगा अल इंडिया रेडियो पर दूर दरजशन पर अपना बुलने के लिए प्रचार करने के लिए यह सिर्फ नेशनल पार्टियों को यह ही मिलेगा और जैसे आपके फोटी स्टार केंपियनर को आप नाम दे सकते हैं और उनका से ज्यादा लोगों को आप वो कर सकते हो इस्टार केंपियनर बना सकते हो और उनका ट्रेवल एक्सपेंस भी एलेक्शन एक्समेंस पर नहीं जोड़ा जाएगा क्योंकि एक बंदे का लिमिट होता है एक बंदा ही इतना ही पैसा खर्च कर सकता है और इसमें आपको कर सकते हैं